दोस्तों आज क्रिसमस है और gulli bulli सोन अपने घर में क्रिसमस पार्टी की तैयारी कर रहे हैं। सोन तो घर के छत पर चढ़कर लाइट्स लगा रहा है। gulli बोलता सोन जल्दी जल्दी हाथ चलाओ, हमें और भी काफी ज्यादा काम है, और अगर तुमने जल्दी सारा काम नहीं किया तो सेंटा चाचा तुम्हें गिफ्ट नहीं देंगे। सोन बोलता gulli तुम अपना मुंह बंद रखो, अगर सेंटा चाचा ने मुझे गिफ्ट नहीं दिया।
माँ खराब हो जाएगा, मैं माँ अम्मा बहन पे आ जाऊंगा, मैं इनकी इनकी अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं।
gulli बोलता सोन अगर तुम्हारा काम हो जाए तो तुम मुझे बता देना, मैं तुम्हें गोदी ले लूंगा। सोन बोलता है बुल्ली तुम ही मेरे असली दोस्त हो। gulli बोलता बुल्ली आखिरकार तुमने सेंटा चाचा से क्या मांगा है? बुल्ली बोलता gulli मैंने अपने लिए कुछ भी नहीं मांगा है। तो फिर तुमने किसके लिए मांगा है? बुल्ली बोलता है जो जो हमारी वीडियो को देखकर लाइक और सब्सक्राइब करेगा उसके घर में सेंटा चाचा आकर चार को अंडा देगा। सोन बोलता बुल्ली मैंने ऊपर का सारा काम खत्म कर लिया है, अब मैं नीचे कूद रहा हूँ, तुम मुझे पकड़ लेना। बुल्ली बोलता सोन तुम अपनी आंखें बंद कर कर कूद जाओ, मैं तुम्हें पकड़ लूंगा। और फिर सोन अपनी आंखें बंद कर कर कूद जाता है।
Oh no!
लेकिन ये क्या, बुल्ली ने तो सोन को धोखा दे दिया है, जिसके कारण लगता है कि सोन बेहोश हो चुका है। gulli बोलता है लगता है कि आज सोन रात भर उठने वाला नहीं है। बुल्ली बोलता gulli मुझे तो लगता है कि ये एक कचरा है और इस कचरे को कचरेदान में फेंक देना चाहिए। सेंटा तो इसे देखकर ही भाग जाता। चलो जल्दी से इसे कूड़े में फेंक कर आते हैं। gulli बोलता हाँ बुल्ली तुम बिल्कुल सही बोल रहे हो, मेरा भी कुछ यही कहना था। और फिर बुल्ली सोन का पैर पकड़कर उसे घसीटते हुए घर के बाहर कचरेदान में फेंकने के लिए जाने लगता है। तभी वहां पर दौड़ते हुए रॉड आ जाता है। gulli बोलता है क्या हुआ रॉड, तुम यहाँ पर भागते हुए क्यों आ रहे हो? कहीं तुम्हारे पीछे कोई कुत्ते तो नहीं पड़े हुए हैं? रॉड बोलता नहीं gulli bulli तुम गलत समझ रहे हो, मेरे पीछे कोई भी कुत्ता नहीं पड़ा हुआ है और अभी मैं मजाक के मूड में बिल्कुल भी नहीं हूँ। बुल्ली बोलता तो आखिरकार ऐसी क्या बात है जो तुम यहाँ पर भागते हुए आ रहे हो? रॉड बोलता मैं तुम दोनों को बताता हूँ, लेकिन पहले सोन को तो आ जाने दो, वो आखिरकार कहाँ है? बुल्ली बोलता कौन सोन? सोन की तो मैंने पुंगी बजा दी। बुल्ली बोलता क्या हुआ gulli और रॉड, आखिरकार तुम दोनों मुझे ऐसे क्यों घूर रहे हो?
गाली भैया मेरा मुंह से निकल गई, मेरी जबान टूट गई, हाथ मर गया।
ओए ओए क्या कर रहा है, क्या कर रहा है?
gulli बोलता सोन तुमने बुल्ली को काफी ज्यादा मार लिया है, अब उसे छोड़ दो। रॉड हमसे कुछ ज्यादा ही जरूरी बात करना चाहता है, पहले हम लोग उसकी बात सुनते हैं। रॉड बोलता gulli मैंने कुछ ऐसा देखा है जिसे सुनकर कर तुम लोगों के पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाएगी। gulli बोलता बताओ भी रॉड, आखिरकार तुमने क्या देखा? रॉड बोलता है जब मैं ग्रैनी ग्रैंडपा के घर से गुजर रहा था तब मैंने कुछ ऐसा देखा।
अरे ये क्या, ये तो सेंटा है और ये तो ग्रैनी ग्रैंडपा के घर पर जा रहा है। लगता है कि सेंटा को पता नहीं है कि ये दोनों बहुत ही खतरनाक आदमी हैं।
हो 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 हो, आ गया तुम लोग का सेंटा। अरे ग्रैंडपा सेंटा आ गया, चलो बाहर।
अरे आ रहे हैं ग्रैनी।
ये लो तुम्हारा गिफ्ट। ग्रैनी सेंटा को मार मार कर पागल कर देती है और फिर ग्रैंडपा सेंटा को इंजेक्शन दे देता है, जिससे कि सेंटा एक खूनी सेंटा बन जाता है। और तब से ही वो खूनी सेंटा मेरे मोहल्ले के सारे बच्चों को उठा उठा कर लेकर जा रहा है। इसीलिए मैं तुम लोगों से मदद मांगने के लिए यहाँ पर आया हूँ। gulli बोलता है हम लोग के होते हुए किसी भी बच्चे पर मुसीबत नहीं आ सकती, और अगर ये खूनी सेंटा बच्चों को इसी तरह मारता रहा तो सेंटा पर से बच्चों का विश्वास खत्म हो जाएगा। सोन बोलता रॉड हमारे होते हुए बच्चों पर मुसीबत नहीं आ सकती, क्योंकि हम लोग बाबा लंगोटी लाल के चेले हैं, और अगर बाबा लंगोटी लाल को पता चल गया कि हमारे होते हुए बच्चों पर मुसीबत आ रही है तो फिर वो हमें कमरे में बंद कर कर बहुत मारेंगे। बुल्ली बोलता लेकिन आखिरकार वो खूनी सेंटा मिलेगा कहाँ? तभी वहां पर खूनी सेंटा की गाड़ी की आवाज आने लगती है। सारे लोग ऊपर देखने लगते हैं। रॉड बोलता यही है खूनी सेंटा जो एक एक करके सारे बच्चों को मार रहा है। gulli बोलता हमें इसका पीछा करना चाहिए वरना ये हमारे हाथों से निकल जाएगा। बुल्ली बोलता मैं अभी जीप लेकर आता हूँ, उससे हम लोग खूनी सेंटा का आराम से पीछा कर सकते हैं। और फिर बुल्ली दौड़ कर जाता है और जीप को वहां पर लेकर आ जाता है। सारे लोग जीप में बैठ जाते हैं और खूनी सेंटा का पीछा करने लगते हैं।
हो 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 हो, आज मेरे हाथों से कोई नहीं बचेगा।
और फिर वो सेंटा एक बच्चे के घर पर चला जाता है। सोन बोलता ये तो मोंटी का घर है और मोंटी तो मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। रॉड बोलता है तो अब ये सेंटा मोंटी को नहीं छोड़ेगा। सोन बोलता तुम बिल्कुल गलत बोल रहे हो, मोंटी सेंटा को नहीं छोड़ेगा। मोंटी एक बहुत ही बदमाश बच्चा है और वो हर बार सेंटा को बहुत मारता है, इसीलिए मोंटी ने इस बार भी सेंटा के लिए कुछ ना कुछ तो इंतजाम किया ही होगा। gulli बोलता चलो हम लोग आगे चलकर देखते हैं। और फिर gulli bulli सोन और रॉड झाड़ियों में छिपकर सेंटा को देखने लगते हैं।
हो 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 हो, सेंटा आ गया, किधर हो मोंटी, ये लो अपना गिफ्ट। <laughs>
और फिर सेंटा मोंटी का दरवाजा खटखटाने लगता है और तभी अरे ये क्या, मोंटी ने तो एक बार में ही सेंटा को जमीन पर ढेर कर दिया है।
सेंटा मैं तेरे देह पे तोड़ूंगा डंडा।
सोन बोलता देखा रॉड, मोंटी ने खूनी सेंटा का क्या हाल किया। तुम तो बोल रहे थे कि खूनी सेंटा बहुत ही खतरनाक है, हमारे मोहल्ला का बच्चा इससे भी ज्यादा खतरनाक है। gulli बोलता यहाँ तो हमारी कुछ जरूरत ही नहीं है, मोंटी अकेले ही सारा सब कुछ संभाले हुए है। बुल्ली बोलता है
ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ।
अब हर बार की तरह सेंटा का सारा गिफ्ट अब मेरा हुआ।
तभी बुल्ली का बैलेंस बिगड़ जाता है और वहां पड़ा हुआ डब्बा बुल्ली से गिर जाता है। अरे ये क्या, अब खूनी सेंटा ने तो gulli bulli सोन और रॉड को देख लिया है और अब तो इन चारों की खैर नहीं। सारे लोग वहां से जंगल में भाग जाते हैं और खूनी सेंटा भी उन लोगों का पीछा कर रहा है। gulli बोलता बुल्ली तुम्हारे कारण आज हम लोग इतने बड़ी मुसीबत में पड़े हुए हैं और अगर खूनी सेंटा ने हमें देख लिया तो वो हमें छोड़ेगा नहीं। बुल्ली बोलता है मैं उस खूनी सेंटा का चेहरा देखकर डर गया था, इसी कारण मुझसे गलती से वो डब्बा गिर गया। सोन बोलता है तुम लोग झगड़ना बंद करो, आगे देखो एक छोटा सा घर है, हम लोग उस घर में जाकर छिप सकते हैं। और फिर सारे लोग उस पुराने घर में जाकर छिप जाते हैं। सोन बोलता है ये खूनी सेंटा तो बहुत ही खतरनाक है, मुझे नहीं लगता है कि हम लोग इसका सामना कर पाएंगे। gulli बोलता है इसका सामना करना भी नहीं है, ग्रैंडपा ने जो इसे इंजेक्शन दिया है बस हमें उसका एंटीडोट खोजना पड़ेगा और इस खूनी सेंटा को वापस से ठीक करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे सेंटा से अपना गिफ्ट लेने के लिए इंतजार कर रहे हैं। बुल्ली बोलता लेकिन आखिरकार हम लोग इस खूनी सेंटा को ठीक कैसे करेंगे? gulli बोलता ये तो हमें बाबा ही बताएंगे, बस हमें किसी तरह बाबा के पास जाना होगा। सोन बोलता रुको अभी मैं खिड़की से बाहर जाकर देखता हूँ कि वो खूनी सेंटा यहाँ से गया कि नहीं। सोन खिड़की से बाहर देखता है लेकिन यहाँ पर तो कोई भी नहीं है। सोन बोलता लगता है कि खूनी सेंटा यहाँ से चला गया है, अब हमें बाबा के पास जाना चाहिए। और फिर सारे लोग घर से बाहर चले जाते हैं।
Oh no!
gulli बोलता क्या हुआ सोन, तुम पागलों जैसी हरकत क्यों कर रहे हो?
बेकार है भैया, मैं तो टूट गया।
और फिर वो खूनी सेंटा सोन पर छलांग लगा देता है।
Run.
gulli bulli रॉड वहां से भाग जाते हैं। gulli बोलता बुल्ली सोन कहीं दिख नहीं रहा। बुल्ली बोलता लगता है कि उस खूनी सेंटा ने सोन को दबोच लिया है। सारे लोग वहीं पर रुक जाते हैं। रॉड बोलता यहाँ पर मत रुको, यहाँ पर रुकना ठीक नहीं होगा। gulli बोलता ये कैसी बात कर रहे हो रॉड, सोन हमारा काफी अच्छा दोस्त है और हमें उसकी मदद करनी चाहिए। रॉड बोलता अब सोन को कोई नहीं बचा सकता और अगर हम लोग सोन को बचाने के लिए खूनी सेंटा के पास जाएंगे तो वो हम लोग को भी मार डालेगा। बुल्ली बोलता चाहे कुछ भी हो जाए रॉड, मैं सोन के बिना घर नहीं जाने वाला। रॉड बोलता अभी खूनी सेंटा के दिमाग पर खून सवार है और वो हम लोग में से किसी को नहीं छोड़ेगा, इससे अच्छा यही होगा कि हम लोग यहाँ से घर चलते हैं। gulli बोलता रॉड तुम घर चले जाओ, मैं तुम्हारी दोस्ती को देख चुका हूँ कि तुम हमारे कितने अच्छे दोस्त हो, मुझे तो लगा था कि तुम हम लोग के हर सुख दुख में काम दोगे। रॉड बोलता ऐसी बात नहीं है gulli, ये खूनी सेंटा से बदला लेने का सही समय नहीं है। बुल्ली बोलता gulli रॉड को जाने दो, मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ। रॉड बोलता ठीक है मैं जा रहा हूँ, मुझे मेरी जान बहुत प्यारी है। और इतना बोलकर रॉड वहां से चला जाता है। बुल्ली बोलता चलो gulli, हमें सोन को जल्दी जल्दी बचाना होगा। और फिर gulli bulli सोन को बचाने के लिए वापस वहीं पर चले जाते हैं।
gulli bulli वहां पर जाकर देखते हैं तो वहां पर तो कोई भी नहीं रहता। तभी बुल्ली रोने लगता है। gulli बोलता क्या हुआ बुल्ली, तुम आखिरकार रो क्यों रहे हो? बुल्ली बोलता है लगता है कि वो खूनी सेंटा सोन को मार दिया है। gulli बोलता नहीं बुल्ली, ये नहीं हो सकता, और अगर वो खूनी सेंटा सोन को नुकसान पहुंचाने की कोशिश भी किया तो मैं उसकी जान निकाल दूंगा। तभी वहां पर किसी की चीखने की आवाज आती है।
Help! Help! Help me! Help!
gulli बोलता ये तो सोन की आवाज है, इसका मतलब कि सोन यहीं कहीं पर है और उसे हमारी मदद की जरूरत है। gulli बोलता ये आवाज तो शायद इस घर के पीछे से आ रही है, हमें जल्दी से इस घर के पीछे चलकर देखना चाहिए। और फिर gulli bulli दौड़कर उस घर के पीछे चले जाते हैं जहां पर वो खूनी सेंटा सोन पर अटैक करने की कोशिश कर रहा होता है। gulli बोलता रुको अभी मैं इसे बताता हूँ।
तोरी बहिन का चोद लौंडिया घोड़ चोद।
अरे ये क्या, gulli ने तो एक बार में ही खूनी सेंटा को जमीन पर लेटा चुका है, जिसे देख कर कर बुल्ली जोर जोर से उछलने लगता है। सोन बोलता वाह gulli, आज तुमने तो मेरी जान बचा ली, और अगर तुम यहाँ पर नहीं आते तो पता नहीं मेरा क्या होता। gulli बोलता मेरे होते हुए तुम लोगों को कोई हाथ भी नहीं लगा सकता। लेकिन इधर खूनी सेंटा एक बार फिर से होश में आ चुका है। सोन बोलता तो आखिरकार भी इस खूनी सेंटा को ठीक कैसे किया जाए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे सेंटा क्लॉज से गिफ्ट का इंतजार कर रहे हैं। बुल्ली बोलता हम लोग इस खूनी सेंटा को घसीट कर बाबा के पास लेकर चलते हैं, अब बाबा ही इसका इलाज करेंगे। gulli बोलता हाँ बुल्ली तुम बिल्कुल सही बोल रहे हो, इसे हम लोग बाबा के पास ही लेकर चलते हैं। सोन बोलता लेकर तो चलते हैं, लेकिन आखिरकार ये है कहाँ? और फिर वो खूनी सेंटा सोन को घसीट कर अपने गाड़ी में लेकर जाने लगता है। और इधर gulli bulli अपने आप को संभाल नहीं पा रहे हैं क्योंकि खूनी सेंटा ने gulli bulli के सर में बहुत जोर से डंडे से वार किया है। gulli बोलता है छोड़ दो सोन को, वरना अगर बाबा को पता चल गया तो वो तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। ये सुनकर सेंटा वहीं पर रुक जाता है। लगता है कि खूनी सेंटा बाबा का नाम सुनकर डर चुका है। वो पलटता है और धीरे धीरे gulli की तरफ आने लगता है। अरे ये क्या, खूनी सेंटा ने तो gulli को मार मार कर बेहोश कर दिया है। मैं किसी बाबा बाबा से नहीं डरता। हो, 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 हो। और फिर वापस खूनी सेंटा सोन को घसीट कर गाड़ी में लेकर जाने लगता है। और तभी अरे ये क्या, ये तो रॉड है। बुल्ली बोलता वाह रॉड, तुम आ गए, मुझे पता था कि तुम हमारी दोस्ती को नहीं भूलोगे। जल्दी से इस खूनी सेंटा को इसकी औकात दिखा दो। खूनी सेंटा उठता है और रॉड की तरफ दौड़ लगा देता है। और फिर क्या था, रॉड भी स्टार्ट हो जाता है।
सोन बोलता है बुल्ली लगता है कि आज रॉड के हाथों सेंटा बचने वाला नहीं है। बुल्ली बोलता है लेकिन सोन अगर सेंटा बच गया तो हम लोग का बचना नामुमकिन है। और उधर देखो gulli, gulli भी बेहोश पड़ा हुआ है और gulli के सर से तो बहुत खून भी बह रहा है। सोन बोलता है बुल्ली कहीं gulli मर तो नहीं गया। और तभी सेंटा रॉड को दो जोरदार घूंसे मार देता है, जिससे कि रॉड जमीन पर गिर जाता है। लगता है कि अब सेंटा रॉड के साथ कुछ बुरा करने वाला है। तभी सेंटा रॉड के हाथ की हड्डियों को तोड़ देता है। ये देखकर तो बुल्ली और सोन के रोंगटे खड़े हो जाते हैं और अब लगता है कि खूनी सेंटा सोन की जगह रॉड को ले जाने का मन बना चुका है। खूनी सेंटा के जाने के बाद बुल्ली और सोन फिर से उठ जाते हैं और दौड़कर gulli के पास जाते हैं। बुल्ली gulli को उठाने की काफी कोशिश करता है, लेकिन लगता है कि gulli अब इस दुनिया में नहीं है। सोन बोलता है बुल्ली अब हम लोग क्या करेंगे, gulli की हालात तो काफी ज्यादा खराब है और वो खूनी सेंटा रॉड को भी अपने साथ लेकर गया है। बुल्ली बोलता है हमारी मदद सिर्फ एक ही आदमी कर सकता है और वो है खुद बाबा। सोन बोलता लेकिन बाबा तो भंडारे में गए थे, वो पता नहीं घर पर होंगे या भी नहीं। बुल्ली बोलता वो तो हमें वहां जाकर ही पता चलेगा। और फिर बुल्ली gulli को अपने कंधे पर लाद लेता है और वहां से जीप के पास जाने लगता है। बुल्ली बोलता है सोन जीप को थोड़ा तेज चलाना, हमें जल्दी से बाबा के पास पहुंचना होगा। और फिर सोन जीप को वहां से फुल स्पीड में लेकर भगाता है और थोड़ी ही देर में बाबा के घर पर आ जाता है। बुल्ली और सोन जीप से नीचे उतरते हैं और बाबा को इधर उधर देखने लगते हैं। बाबा तो हर बार की तरह लापता है। तभी पेड़ के पीछे से किसी के रोने की आवाज आती है। gulli और सोन वहां पर जाते हैं। अरे ये तो बाबा है। सोन बोलता बाबा आप रो क्यों रहे हैं?
तैयार होके भंडारे में गया था, अंदर गया था हलवा खत्म, और बाहर आया तो चप्पल गायब।
बुल्ली बोलता बाबा मैं आपको चप्पल नहीं बल्कि जॉर्डन के जूते दिलाऊंगा, लेकिन पहले आप मेरी बात सुनिए। और फिर बुल्ली बाबा को सारी बातें बता देता है। बुल्ली की बातें सुनकर तो बाबा का खून खौल जाता है। बाबा बोलते मेरे होते हुए किसी भी बच्चे को क्रिसमस के गिफ्ट का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। सोन बोलता बाबा पहले तो आप gulli को तो ठीक करिए। बाबा बोलते कहाँ है gulli, मुझे उसके पास लेकर चलो। और फिर सारे लोग gulli के पास चले जाते हैं। बाबा अपनी शक्तियों से gulli को ठीक कर देते हैं। बुल्ली बोलता बाबा जल्दी चलिए, अभी हमें रोड को भी बचाना है। और फिर सारे लोग जीप में बैठ कर कर रोड को बचाने के लिए वहां से निकल जाते हैं।
सोन बोलता gulli लेकिन आखिरकार खूनी सेंटा रॉड को कहाँ लेकर गया होगा? gulli बोलता है ग्रैनी और ग्रैंडपा ने ही सेंटा को इतना खूंखार बनाया है, वो जरूर ग्रैनी ग्रैंडपा के घर पर ही गया होगा। बुल्ली बोलता हाँ gulli तुम बिल्कुल सही बोल रहे हो, हमें ग्रैनी ग्रैंडपा के घर पर ही पहले चलकर देखना चाहिए। सोन बोलता पर हमारे पास टाइम बहुत कम है, वरना क्रिसमस खत्म हो जाएगी और सुबह होने से पहले हमें सारे बच्चों को गिफ्ट भी देना है, क्योंकि सारे बच्चे सेंटा का इंतजार कर रहे हैं। बाबा बोलते इसकी टेंशन तुम लोग मत लो, एक बार बस वो खूनी सेंटा मेरे हाथ में आ गया, उसके बाद देखो मैं उसका क्या हाल करता हूँ। सोन बोलता बाबा उसे छोड़ना मत, उसने हमारे रोड को ले जाने की हिम्मत कैसे की। और फिर थोड़ी ही देर में सारे लोग ग्रैनी ग्रैंडपा के घर पर आ जाते हैं, जहाँ पर वो लोग देखते हैं कि खूनी सेंटा रोड को कहीं और लेकर जा रहा है। बाबा बोलते जल्दी सोन इसका पीछा करो, ये हमारे हाथों से बचकर नहीं जाना चाहिए। और फिर सोन फुल स्पीड में खूनी सेंटा का पीछा करता है, लेकिन ग्रैनी ग्रैंडपा तो उधर छिपकर सारा नजारा देख रहे होते हैं। लगता है कि ग्रैनी ग्रैंडपा के दिमाग में कुछ बहुत बड़ा प्लान चल रहा है। और इधर सोन फुल स्पीड में खूनी सेंटा का पीछा कर रहा है। थोड़ी दूर आगे जाने के बाद खूनी सेंटा अपनी गाड़ी को एक जंगल के पास रोक देता है। सोन भी अपनी गाड़ी को झाड़ी में लगा देता है। खूनी सेंटा गाड़ी से उतरता है और इधर उधर देखने लगता है। सेंटा को देखकर सारे लोग झाड़ी में छिप जाते हैं। और फिर खूनी सेंटा रॉड को अपने कंधे पर उठाता है और वहां से जंगल के अंदर जाने लगता है। बाबा बोलते इससे पहले कि खूनी सेंटा हमारे हाथ से निकल जाए, हमें उसका पीछा करना चाहिए। और फिर सारे लोग खूनी सेंटा का पीछा करते करते जंगल के अंदर चले जाते हैं। बुल्ली बोलता आखिरकार ये खूनी सेंटा रॉड को कहाँ लेकर जा रहा है? बाबा बोलते हैं जरूर ये रॉड को लेकर अपने अड्डे पर जा रहा है, जाने दो इसको वहीं पर मारेंगे। लेकिन इन लोगों को शायद पता नहीं है कि gulli bulli सोन और बाबा पर ग्रैनी ग्रैंड पर नजर रखे हुए हैं। बुल्ली बोलता बाबा हमें रॉड को बचाने के लिए इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा, मैं तो बोलता हूँ कि आप यहीं पर खूनी सेंटा को धोबी पछाड़ दीजिए। बाबा बोलते तुम लोग इसकी चिंता मत करो, रॉड को कुछ नहीं होने वाला। तभी खूनी सेंटा वहीं पर रुक जाता है। सारे लोग पेड़ के पीछे छिप जाते हैं। खूनी सेंटा इधर उधर देखता है और फिर आगे बढ़ जाता है। और एक बार फिर से सारे लोग खूनी सेंटा का पीछा करने लगते हैं। अरे ये क्या, खूनी सेंटा तो इस गुफा के अंदर जा रहा है। gulli बोलता बाबा लगता है कि यही है खूनी सेंटा का ठिकाना, हम लोग इसके अंदर चलना चाहिए। सोन बोलता बाबा मुझे इसके अंदर जाने में बहुत डर लग रहा है। बुल्ली बोलता सोन तुम डर क्यों रहे हो, हमारे साथ इतने बड़े सूरवीर बाहुबली योद्धा सलमान खान खूसट बुढ़ा, मेरा मतलब है कि हैंडसम नौजवान सोलह साल के लौंडा, ही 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 ही। gulli बोलता बाबा अब इसी तरह दांत खिसोड़ते मत रहिए, वरना खूनी सेंटा हमारे हाथों से निकल जाएगा। बाबा बोलते हाँ तुम सही बोल रहे हो, और रॉड को भी हमें बचाना है, आओ मेरे पीछे। और फिर सारे लोग गुफा के अंदर चले जाते हैं।
अंदर जाकर वो लोग देखते हैं कि अंदर बहुत सारे बच्चों के कंकाल पड़े हुए हैं। gulli बोलता है ये पक्का उन्हीं बच्चों के कंकाल है जिसे खूनी सेंटा ने अपना शिकार बनाया है। कंकाल को देखकर सोन काफी डर चुका है, इसीलिए सोन अब gulli bulli के पीछे ही चल रहा है। और फिर तभी और इधर gulli bulli और बाबा सीधे चले जा रहे हैं। तभी चैनसो की आवाज आती है। gulli बोलता बाबा ये चैनसो की आवाज तो आगे से आ रही है। बाबा बोलते लगता है कि कुछ गड़बड़ है। बुल्ली बोलता हमें जल्दी आगे चलकर देखना चाहिए। और फिर सारे लोग दौड़ कर आगे बढ़ जाते हैं। सारे लोग देखते हैं कि खूनी सेंटा रोड पर चैनसो से वार करने जा रहा होता है, जिसे देखकर बाबा का पारा हाई हो जाता है। और फिर
अरे बहन का चोद इंडिया घोड़ चोद।
रॉड बोलता बाबा आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपके कारण आज मेरा जान बच गया, नहीं तो ये मोटा आज मुझे मार डालता। बुल्ली बोलता लेकिन बाबा सोन हमारा कहीं दिख नहीं रहा। gulli बोलता है कहीं सोन किसी बड़ी मुसीबत में तो नहीं। बाबा अपनी आंख बंद करते हैं और ध्यान लगाकर सोन का पता करने लगते हैं। और तभी बाबा वहां से दौड़ लगा देते हैं। gulli bulli और रॉड भी बाबा के पीछे पीछे आते हैं। और जब ये लोग बाहर जाकर देखते हैं तो सोन रस्सी से बंधा होता है और वहां पर ग्रैनी और ग्रैंडपा भी होते हैं। ग्रैंडपा बोलते हैं हमें छूने की कोशिश भी मत करना, वरना मैं इसके अखरोटों को फोड़ दूंगा। और जरा अपने पीछे देखो, तुम्हारा बाप भी तुम्हारे पीछे ही खड़ा है। ग्रैनी खूनी सेंटा को बोलती है जल्दी से इन लोगों को रस्सी से बांध दो। और फिर खूनी सेंटा सारे लोगों को रस्सियों से बांध देता है। ग्रैनी बाबा के पास जाती है और अपना पुराना बदला को वसूल करने लगती है।
किस मिट्टी के बने हो तुम, तुम्हें दर्द नहीं होता?
जो मर्द होता है उसे दर्द नहीं होता।
रुको जरा, सबर करो।
अच्छा। ग्रैंडपा बोलते बहुत हुआ, अब इन लोगों का खेल खत्म करते हैं। और फिर ग्रैंडपा खूनी सेंटा की तरफ इशारा करते हैं, जिससे खूनी सेंटा चैन सो लेकर धीरे धीरे सोन की तरफ बढ़ने लगता है। ये सब देखकर बाबा का पारा हाई हो जाता है। और फिर बाबा अपनी रस्सियां तोड़कर खूनी सेंटा को एक लथाड़ लगा देते हैं,
अरे बहन का चोद इंडिया घोड़ चोद।
जिससे कि खूनी सेंटा बेहोश हो जाता है। और इधर ग्रैनी मौका पर चौका लगाकर पीछे से बाबा पर हमला कर देती है।
पर ग्रैनी ने बाबा को मारकर बहुत बड़ी गलती कर दी है, क्योंकि अब बाबा का स्ट्रीम मोड ऑन हो चुका है। बाबा का गुस्सा देखकर ग्रैनी ग्रैंडपा वहां से दौड़कर भाग जाते हैं और बाबा भी पागल कुत्ते की तरह उन लोगों का पीछा करने लगते हैं। gulli बोलता वाह बाबा, मुझे पहले ही पता था कि आप इन लोगों को अकेले ही संभाल लेंगे। सोन बोलता है सारे बच्चे सेंटा के गिफ्ट का इंतजार कर रहे हैं और थोड़ी ही देर में सुबह हो जाएगी। gulli बोलता बाबा जल्दी से आप सेंटा को ठीक करिए, क्योंकि सेंटा ही सारे बच्चों को गिफ्ट देगा। और फिर बाबा सेंटा के पास जाते हैं और अपनी शक्तियों से सेंटा को ठीक कर देते हैं। gulli बोलता है सेंटा सारे बच्चे तुम्हारा वेट कर रहे हैं, जल्दी से सारे बच्चों को उसका गिफ्ट दे दो। सेंटा बोलता इतनी जल्दी मैं सारे बच्चों को गिफ्ट कैसे दूं, अगर तुम लोग मेरी मदद करोगे तो हम लोग सुबह तक सारे बच्चों को गिफ्ट दे चुके होंगे। सेंटा की बात सुनकर सारे लोगों के चेहरे पर स्माइल आ जाती है। तो दोस्तों आपको ये स्टोरी कैसा लगा और आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और ये है कुछ शाउट आउट जिन्होंने हमारे पिछले वीडियो में कमेंट किया था। और अगर आप भी चाहते हैं कि मैं आपको शाउट आउट दूं तो इस वीडियो के नीचे एक अच्छा सा कमेंट जरूर कर दे। तब तक के लिए बाय बाय।